गज़ल साय में धूप। ये गज़ल दुष्यंत कुमार जी की गज़ल संग्रह साय में धूप से ली गई है। इस गज़ल के माध्यम से कवि कहना चाहते हैं कि भारत की आज़ादी के वक्त जिस खुशहाल भारत का सपना देखा था, वो अभी तक पूरा नहीं हो पाया है। यहाँ लोग अभी भी मूलभूत सुख सुविधाओं से वंचित हैं। देश के विकास का दायित्व जिन कंधों पर था, वो भ्रष्टाचार में लिप्त हो चुके हैं। आम और शोषित जनता अभावों में जीने की आदी हो चुकी है। उन्हें ये विश्वास हो चुका है कि वो कुछ भी कर लें, लेकिन इस व्यवस्था को वो बदल नहीं सकते। इसलिए अब उन्होंने विरोध करना भी छोड़ दिया है, जो शासन वर्ग के लिए बहुत अच्छा है। हालाँकि कवि लोगों को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करना चाहते हैं, जिससे कि वो सत्ताधारी लोगों से अपना हक ले सके। एक सुखी और समृद्ध भारत कवि का सपना है, जहाँ हर आदमी प्यार, स्वाभिमान और आत्मसम्मान के साथ जी सके। पहला शेर, कहा तो तय था चिरागा हर एक घर के लिए, कहा चिराग मयस्सर नहीं शहर के लिए। इन पंक्तियों के जरिए उन नेताओं पर व्यंग किया गया है जो चुनाव के वक्त जनता को रंग बिरंगी लोक लुभावने सपने दिखाते हैं, मगर सत्ता में आते ही जनता से किए वादों को भूल जाते हैं। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि आज़ादी के वक्त हमारे नेताओं ने तय किया था कि हर घर में खुशियों के दीप जलाएंगे, यानी हर घर में खुशहाली लाएंगे। लेकिन आज़ादी के इतने साल बाद भी हर घर तो छोड़िए, वो एक शहर तक को खुशहाल नहीं बना पाए। आज़ादी के वक्त नेता कहते हैं कि भारत के हर एक नागरिक को सभी प्रकार की सुख सुविधाएं दी जाएंगी, सबको समान अधिकार दिया जाएगा, उनका जीवन खुशहाल बनाया जाएगा। लेकिन आज़ादी के इतने वर्षों बाद भी सभी नागरिकों को तो छोड़िए, कुछ लोगों को या एक शहर तक को भी सुख सुविधाएं देकर उनका जीवन खुशहाल नहीं बना पाए। हमारे नेताओं ने जनता से किए अपने वादे पूरे नहीं किए। यहाँ दरख्तों के साए में धूप लगती है, चलो यहाँ से चले और उम्र भर के लिए। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि पेड़ों की छाया में हमें धूप लग रही है, जबकि पेड़ों की छाया में हमें छाँव मिलनी चाहिए। यानी जिन राजनेताओं को हमने अपने लोक कल्याण, सुरक्षा और विकास के लिए चुना था, आज वही हमारा शोषण कर रहे हैं, भ्रष्टाचार में वो लिप्त हैं। ऐसे समाज में जीना बहुत मुश्किल है। कवि कहते हैं कि ऐसे समाज को छोड़कर कहीं दूर चले जाना चाहिए जो आपको खुशियाँ और सुख सुविधाएं नहीं दे सकता। कवि भी इस समाज को छोड़कर कहीं दूर चले जाना चाहते हैं और फिर कभी लौटकर दोबारा यहाँ नहीं आना चाहते। साथ में वो समाज के बाकी लोगों से भी ऐसे समाज को छोड़ने का आह्वान करते हैं। ना हो कमीज तो पाँवों से पेट ढक लेंगे, यह लोग कितने मुनासिब हैं इस सफ़र के लिए।
इन पंक्तियों में कवि समाज के उन लोगों पर कटाक्ष करते हैं जो हर परिस्थिति में जीने के आदी होते हैं। उनके आसपास क्या हो रहा है इस बात से उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, वो अभाव में भी आराम से जी लेते हैं। कवि कहते हैं कि अभाव में जीवन जीने के आदी इन लोगों के पास यदि पहनने को कमीज यानी कपड़े नहीं होते तो वो अपने पाँव को मोड़कर अपने पेट को ढक लेते हैं, मगर शासक वर्ग के खिलाफ आवाज़ तक नहीं उठाते हैं। और ऐसे ही लोग भ्रष्ट शासक वर्ग के लिए बहुत अनुकूल या अच्छे होते हैं, क्योंकि वो उनका विरोध नहीं करते या उस व्यवस्था के प्रति अपनी नाराजगी जाहिर नहीं करते। खुदा नहीं ना सही, आदमी का ख्वाब सही, कोई हसीन नज़ारा तो है नज़र के लिए। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि अगर लोग वर्तमान परिस्थिति को बदल नहीं सकते या शासन वर्ग पर उनकी किसी बात का कोई असर नहीं हो रहा तो कोई बात नहीं, कम से कम वो सुंदर सपने तो देख ही सकते हैं। कवि आगे कहते हैं कि ईश्वर अगर इंसान की मनचाही मुराद पूरी नहीं कर रहा तो कोई बात नहीं, कम से कम वो सपनों में तो सही कुछ मनचाहे सुंदर दृश्यों या नज़ारों को देखकर खुश तो हो ही सकता है। यानी इंसान को सपने ज़रूर देखने चाहिए, भले ही वो पूरे हों या ना हो। वे मुतमईन है कि पत्थर पिघल नहीं सकता, मैं बेकरार हूँ आवाज़ में असर के लिए। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि गरीब और शासित वर्ग को ये विश्वास हो गया है कि हम कुछ भी कर ले लेकिन इन परिस्थितियों को नहीं बदल सकते, लेकिन मेरे अंदर इन परिस्थितियों को बदलने की बेचैनी है। कवि कहते हैं कि अगर हम सब मिलकर इस भ्रष्ट सिस्टम के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे और हमारी आवाज़ में दम होगा तो ये परिस्थितियाँ अवश्य बदलेंगी। यानी आम आदमी को ये विश्वास हो गया है कि अब परिस्थितियां नहीं बदल सकती, लेकिन मैं बेचैनी से इंतज़ार कर रहा हूँ कि कब लोग एक साथ मिलकर सिस्टम के खिलाफ आवाज़ उठाएं और फिर देखिए कैसे बदलाव आएगा और ये सिस्टम बदल जाएगा। कवि का ये व्यंग उन लोगों पर है जो मान बैठे हैं कि परिस्थितियां बदल नहीं सकती हैं। तेरा निज़ाम है सिल दे ज़ुबान शायर की, ये एहतियात ज़रूरी है इस बहर के लिए। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि जब भी कोई कवि या लेखक शासन की भ्रष्ट नीतियों के खिलाफ लोगों को जागरूक करने के लिए अपनी आवाज़ बुलंद करते हैं तो शासन वर्ग उस कवि की ज़ुबान को बंद करने की कोशिश करते हैं, उनकी अभिव्यक्ति पर रोक लगा देते हैं। इसलिए कवि कहते हैं कि ये संभव है कि सत्ताधारी लोग अपनी सत्ता बचाए रखने के लिए मेरी ज़ुबान बंद कर सकते हैं या मेरी अभिव्यक्ति की आज़ादी को छीन सकते हैं। कवि खुद मानते हैं कि इस सिस्टम को चलाए रखने के लिए ऐसे सावधानी करना भी ठीक उसी प्रकार ज़रूरी है जैसे गज़ल के छंद यानी बहर के लिए बंधन की सावधानी करना बहुत ज़रूरी है। यानी गज़ल के छंद लिखते वक्त भी कई बातों का ध्यान रखना पड़ता है, तब जाकर एक सुंदर गज़ल बनती है।
जिए तो अपने बगीचे में गुलमोहर के तले, मरे तो गैर की गलियों में गुलमोहर के लिए। यहाँ पर गुलमोहर शब्द का प्रयोग स्वाभिमान या आत्मसम्मान के अर्थ में प्रयोग हुआ है। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि इंसान को अपने घर में भी पूरे आत्मसम्मान और स्वाभिमान के साथ जीवन जीना चाहिए और अगर अपने घर के बाहर हमारी जान चली भी जाती है तो वो भी अपने स्वाभिमान की रक्षा करते हुए जानी चाहिए। यानी घर हो या बाहर हो, इंसान को हमेशा अपने स्वाभिमान और आत्मसम्मान के साथ जीना चाहिए। सो I hope आपको एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो। अगर आपके लिए वीडियो ज़रा से भी हेल्पफुल हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी class 11 hindi videos और इंग्लिश वीडियोस को ज़रूर देखें।